नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस वीडियो में इस वीडियो में बीटीसी जीएई वेकेंसी अपडेट के बारे में जानेंगे कि अभी क्या कुछ आप लोग के लिए नहीं सूचना है बीटीसी जीएई वेकेंसी को लेकर और जैसे कि यह 23 फरवरी को जो आप सब के द् पर इंपक्ट परे हैं और जैसे कि बिधान सवा के जो पुर्व अध्यक्ष थे बिजय कमार सिन्हा उन्होंने जो ब्यान दिये थे जिसमें उन्होंने कहा है कि उच अस्तर ये जांच कमेटी का गठन हो इसके जांच के लिए जैसे कि ये भी छात्रों के पक्ष में ही बोले और क्या कुस时 का स्टेट में था वह मैंने आपको उसका फूली वीडियो क्लिप भी दिखाया दे और इस वीडियो में हम इसका जो उच अस्तर ये जांच कमेटी को लेकर चर्चा किया है तो क्या यह उच अश्त्रायी जांच का गठन हो पाएगा इस जो वाकेंसी है जिसको केंसिल को लेकर जो सरकार ने हाई कोट में हलप नामा दायर किया है उसको लेकर कि क्या यह क्यों केंसिल किया जा रहा है और जैसे कि उनीस से ही इसको लटका के रखा हुआ है और आप सब को पता है कि आयोग ने भी बोला था कि हम अक्टूबर के लास्ट अक्टूबर लेकिन फाइनली लगबर 2019 से ही इन सारे कंडिडेटों को फसा के रखा हुआ और फाइनली इस वेकेंसी को केंसील करने की चर्चाय चलिया जैसे कि हाइकुट में बोला गया कि इस वेकेंसी को नए सीधे से चार मन्थ में लाया जाए क्या कुछ होंगे और क्या बिजयक मरसिनाओ ने कहा था वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानते हैं चलि, लोग आगे बढ़ते हैं वीडियो में जान लेते हैं तो जैसे कि आपने सुने की विफाक्स के जो नेता है विजय कमार्चिना और वह पूर्ब विधानसवा अध्यक्ष भी रह चुके हैं तो उन्हों ने कहा कि इस मामले की जाच के लिए उस मामले की पूर्ण रूप से जाच के लिए उस्तर ये कमेटी की गठन होनी चाहिए सरकार को करनी चाहिए तो क्या इस पे सरकार अमल करेगी या उस तर ये जाच का आपको BTSCJE की रिगार्डिंग सारे अपडेट मिलते रहेंगे थैंक्यू